Assalamu alaikum everyone, welcome to Sardy Vibes here, I am Usman Meharin with new video and with new thoughts So, हमारी आज की जो वीडियो है, वो हमारी एक पहन ने हमें सजेस्ट करी है और इस वीडियो का नाम है क्या इसलाम में बदला लेना जायज है गाइस देखो जहां तक मैंने पड़ा है और सुना है, इसलाम में बदला लेना जायज शायद नहीं है इसलाम में अल्ला ने बोला है कि आप बदला लेने की जगा सबर कर लो, वो ज्यादा बैटर होता है हजार जवाब देने से अच्छा है, एक चुपी, उस चुपी को रखके आप सारे बदले के सारी काइनात जीच सकते हो तो मुलाना तारिक मसूद ने इस वीडियो के अंदर क्या बोला है, वो देखते हैं, आज मेरी थोड़ी आवाज नासाज सी है तो उसे इग्नोर करते हुए, आप लोग प्लीज मेरी वीडियो पर रियाक्शन जरूर देखें और प्लस लाइक करें मेरे चैनल को शेर करें और सब्सक्राइब करें प्लीज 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 आप लोगों का सपोर्ट बहुत इंपॉर्टन है, तो प्लीज लाइक करें, और देखते हैं हमारी सुडियो के अंदर क्या है एक खातून का फून आया, वो कहने लगी, मैं हजरत मौना तारी जमील साब के बयाना सुनती हूँ और चार साल से उनके यही बयाने के सबर करो, सबर करो, जोड, जोड, सबर करो, जोड, अच्छा वो पहले पूरा मैं आपको सुनाता हूँ, फिर आपको मज़ा आएगा उ खातून का फून आया, वो मुझे मौना तारी जमील साब समझ रही थी, मुझे समझ रही थी, कि मैं नाम मिलते हैं, अभी दो-चार दिन पहले की बात, आजकल वैसे ही फून, मैं कमी उठा रहा हूँ, मैंने का चलो उठा लो, तो मुझे क्या पता था, एक दम बरसना शु उठा उन रही हूँ, मेरा घर तबाओ गया, मेरा घर उजड़ गया, मेरे परबाद हो गई, यूं होगिया, तो, मैंने का बेटा, यह तक इनका मियां कही दूसरी शादी कर रहा होगा, अपने आप से मैं कह रहा हूँ, अपने आपको भी बेटा कह सकता है, समझाने के तो अब ये मसला चल रहा होगा पड़ा इस वज़े से हो रहा है तो उन्होंने ठीक ठाक सुनाई मेरा बेड़ा घरक कर दिया मुझे तभा कर दिया मैं कब से आपको कितने दिनों से नंबर तलाश कर रही थी मैंने का सुन लो बिचारी दुखी है तसलिय से अपनी भड़ास निकालने तो फिर मैं आराम से पूछूंगा हुआ क्या पूरी भड़ास उन्होंने निकाली तो मैंने का वो आपके मियाने मेरे शादियों पर बियाना सुने होंगे इस वज़े से आप कहरें नई नई शादियों वादियों पितनी वो तो करते रहें मुझे उससे कोई वो नहीं है मैंने का फिर किया रहे हैं आप हमेशा जोड की बात करते हैं बरदाश की बात करते हैं जोड बरदाश जोड बरदाश तो उस जोड और बरदाश की वज़ा से मेरा मिया और मेरा सुस्राल मुझ पे हावी हो गया है मैं बरदाश कर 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 के सास जो पूरे अलफास तो मैं उनके नहीं बियान कर रहा हुए उसको याँझे जाहर है अबलफाज तो मुझे पूरे याद नहीं हुँए नगैना जो उनके ज़स्बात और उनके अलफास वो अपनी बिलमाना रिवायत कर रहा हुए कि वो मैं बरदाश कर करके इगनोर करो, इगनोर करो, इगनोर करो, इगनोर करो, और पिस गही हूं मैं, और अब मेरी सिंदगी तबाह हुगई, तो मैंने, मैं समझी गया, जोड की बात कौन करता है भाई, यानि हम भी करते हैं, लेकिन ज्यादातर हदरत करते हैं, तो माशाल में ठीज़र में तो मजलूम भी बन गए ना मैंने वो विचारे बयान जो करते हैं वो उसका यह मतलब तो नहीं है कि जहां बाध सूर्थों में शरीयत ने इन्तिकाम लेने की अजाज़त दिये वहाँ तो जाइस है तो मैंने का कि वो उसका ये मतलब नहीं है जो आप समझ नहीं है अब वो क्या मतलब है वो मैंने का किसी वक्त बता देंगे फिलहाल मैं आप से कह रहा हूँ कि आप्शन बी भी है आप्शन बी भी है कि बरदाश नहीं करो क्या खियाल है मैंने का असल तो यही है जैसे वो कह रहे हैं क्योंके आजकल जो मौाशरे में फसादात ज्यादा पहल रहे हैं वो अदम बरदाश्ट ही की बुनियात पहल रहे हैं लेकिन अगर आपका मामला ऐसा है कि इतना जल्म हो रहा है कि बहुत ही जल्म की चक्की में आप पीस रही है तो आप्शन बी भी है वो कहरी मैं बरदाश्ट करकर के ठक गई और मैंने का आइंदा से बरदाश्ट बो भाई ना करें मैंने का गुरान में अल्ला का इर्शाद है बुराई का बदला उसी खदर बुराई ये ल्ला ने अजाज़त दी है लेकिन ल्ला ने आगे तरगीब क्या दी फ़मन अफा वा असलह जो मुआफ कर दे और इसलह कर रहे मुआश्रे की तो फइन जालिक मिन अजमिल अमूर ये बड़े दिल गुर्दे का काम है ये बहुत पेखंबरों की सुनत है इसमें एक हमें इस आइस से क्या पता चलता है कि नमबर एक कि इसलाम में बदला लेना भी बोलो ना भाई जाइज है एक बात तो ये पता चलती है बदला लेना भी क्या है जाइज है नमबर दो معاف کرنا अफ़ल है लेकिन कब फमन अफा वा असलह मौअफ करे और मौश़े की इसला करे पता चला मौफ करने से अगर मौश़े को फाइदा हो रहा है फिर मौफ करे फाइदे के बजाए नुकसान हो रहा है तो फिर मौफ करने की तरगीब बहुत बोलें बोलें इतनी खुबसूरत बात किये मैंने अल्ला ने किये मैंने नहीं किये इसलाम दीने फितरत है बास दफ़ा मुआफ करने से फाइदे के बजाए क्या हो रहा होता है नुकसान हो रहा होता है जैसे हदीस में आता है कि अगर एक सहाबी ने पूचा या रसूल ला मुझसे अगर कोई मेरा माल छीनने की कोशिश करे मैं क्या करूँ फरमाया नहीं दो या रसूल ला वो मुझसे लड़ता है फरमाया लड़ो तुम भी या रसूल अल्ला वो मुझे कतल करने की कोशिश करता है फरमाया उसको मार तो जान से आप्शन बोलो भाई क्या करो उसको फिर नभी ने तरगीब दी फरमाया उसने तुमें इस लड़ाई के दौरान कतल कर दिया तो तुम शहीदो तुमने कतल कर दिया तो वो जहन्म में शहादत का मरतबा मिल रहा है किस पे फड़ा करने पर क्यूं यहां मुआफ करना भी जाइज है कई दाकू छीनने के लिए आए तो जरूरी नहीं है कि आप लड़के जानी देदें अपनी जरूरी नहीं है लेकिन तरगीब किसकी दी जा रही है कि लड़ो अपने हक के लिए क्यूं यहां मुआफ करने में इसला नहीं है लड़ने में इसला है तुमने छोड़ दिया वो आया और एक दो पंच लगाए और मुका भी मारा उसने और बंदूग भी है उसके पास गतल करना जब जाइज है जब बंदूग से आप पर यानि असलिहा दिखा के आपसे लड़ रहा हो वैसे अगर मुक्के बाजी है फिर कतल करना जाइज नहीं है किसी को भई असल आपको पता है ना कि आप मार भी सकता है आपको तो दिखा में आप उसको मार सकते है तो यहां मौाफ करने में इसलाह नहीं है यहां इंतिकाम लेने में मौाशरे की क्या है क्योंके अगर इन लोगों को आप छोड़ दोगे कल यह किसी और का बटवा चीनेगा मैंनियू कराची में इमामत किया करता था वहां के लोग जब किसी डाकू को पकड़ते हैं तो उस डाकू की शहादस से पहले उसके तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को मौाफ करते हैं यह उनका उसूल है आप चले जाएं नियू कराची में कोई डाकू पकड़ा जाए ना जिसके पास बंदू को तो वो उसके जितने भी कबीरा और सगीरा गुनाह माजी में अलानिया, सिर्रा हाजस से गुनाह किये जबान से, आँखों से जैसे दूआ मांगते हैं एल्लह मेरे तमाम सगीरा गुनाह, गबीरा गुनाह जो चुप के किये, जो अलानियतन किये जिसका तालुख हुकूग लिबास से हो जिसका हुकूग सारे गुना उसके क्या होते है क्योंकि हदीस में आते है मुमिन को कांटा भी लगता है तो उसके गुना माफ होते है तो सोचो जब न्यू कराची वालों की चितरोल लगते होंगे उसको तो कांटे से जब गुना माफ हो रहा है कि इस तरह मारते हैं वो इस तरह मारते हैं मैंने वहाँ खुद देखा है कि उसको फिर मार मार के ना एक मोटर सैकल चीनने वाला डाकू ता उसको पकड़ा हम भी वहीं मौजूद थे उसको लोगों ने मार मार के पत्थरों से जो जिसके हाथ में आ रहा है मारा उसको और जब पुलिस आई है तश्रीफ लाई है पुलिस काफी टाइम गुजरने के बाद तो देखा के इसकी सांसे चल रही है कि नहीं चल रही है उनको यकीन हो गया कि ये थोड़ी देर में इसका इन्ना लिल्ला होने वाला है तो उन्होंने कहा कि जब मुकमल इन्ना लिल्ला हो जाए तो हमें इतिला क्योंकि अब ले जागे ना हस्बताल ले जा सकते है इसको ठीक है ना और कुछ भी हो सकता है ना तो अब तो मार दिया वैसे तो पुलिस कोशिश करती है भई डाकू को छुडवाए लोगों से ताकि जो भी अदालत में केस चले उसके उपर लेकिन जब पुलिस वारों नो देखा कि ये तो अब मर गया है और अब इन्ना लिल्ला इसका होने वाला है तो उन्ने ने का पिन्ना लिल्ला ही को उने तो पूरा इसका तो वो नतीजा फो पिर जब वो डाकू को मारा ना बहुत ज़्यादा लोगों ने तो एक साहब मेरे पास आए तरस खा रहे थे डाकू पे किलने के मुटर साथ जुम्मे के बियान करें बोलें लोगों को लाका वास्ता ऐसा तो ना करें बिचारा तो मैंने का ऐसा तो ना करो कि इसको बिचारा करो इसको बिचारा तो ना करो एक मोटर सैकल के चकर में कितने लोगों की जिन्दगी यह चीन चुका होगा कितनी जवान औरतों को बेवा कर चुका होगा कितने बच्चों को यतीम कर चुका होगा ये एक मुबाइल और एक बाइक और एक गाड़ी जो माल है उससे लोगों की जानों से खेलते हैं ये लोग काबल तरस इनको मुआफ करने वाला इस लाइक है कि उसको चौक पे लटका दिया जाए जो डाकू को पकड़ के छोड़ देना मेरी गौर्मेंट हो तो मैं उसके लिए कानून बनाऊंगा कि डाकू तो नहीं लटकेगा तू पहले लटकेगा तूने छोड़ा क्यों इसको लोगों की जिन्दगी उसे खेलने दे रहे हैं आप उसको इस किसम के जो मुझरिमीन है कुरान उनकी मुआफी की अजाज़ाथ नहीं देता हाँ एक कुरान कहरा है क्या आजीब आयात है कैसा कुरान हमें गाइड करता है कैसे बेतरीन अंदास से तर्बियत करता है फरमाया वो डाकू कि गिरिफतार होने से पहले तूबा कर लें कैसे प्यारे अलफाज हैं भाई एक आदमी गन पॉइंट पे लोगों से मुबाइल चीनता है मोटर सैकले चीनता है पैसे चीनता है पकड़ा गया अल्ला फिर्माते इसकी तूबा दुनिया में QAबूल आखिरत के लिहास से तूबा काबूल नहीं इसको सजा मिलेगी नहीं है यह सजा मिलेगी हटा के अजीब बत आपको बताओ जो लोग गन पॉइंट पे लोगों से माल चीनते हैं और जिन लोगों का गतल किया है ना इन्होंने, उनके लवाहिकीन भी मौफ नहीं कर सकते हैं, अगर कुरान में हर जगा मौफी मौफी ही होती, बस मौफ करना है, मौफ करना है, तो कुरान इनसे मौफी का आपशन सौफिसद खता हैं, यानि गवर्नमिंट को इजाज़त नही इसको लटकाया जाएगा, मौफ किले भाई, यह औप्शन, बोलो भाई, यह कौन सा आपशन है, यह भी औप्शन है, यह वाला भी एसलाम का एक रुख, क्योंके इसको गतल किया जाएगा बतौरे हद के, बतौरे किसास के नहीं, बतौरे हद के, हद कहते हैं, जिस जो अल् हकूमत को महजद, वकील बना रहा है, मतवली बना रहा है, के सजा तुम मैं ले रहा हूँ, तुम सिर्फ जरीया बन रहे हो, तुम्हें मौफ करने की अजाज़त, नहीं है, जैसे जानी का जिना चार गवाहों से साबित हो जाए, तो गवर्मिंट को मौफ करने की तो मकतूल के वरसा को मॉआफ करने की भी इजाजज़त है और अकिसास लेने की भी इजाज़त है लेकिन डटेटी के दौरां अगर कोई किसी को कतल कर देए डेकेटी आम कातलों से अलग चीज़े एक तोई आपका किसी से जाती जगडा चल रहा है आपने बंदा मार दिया तो इसलाम क्या कहता है भाई जिसका बंदा मार रहा है उसके वारिसीन को लाया जाए हकूमत कातिल को पकड़ के वारिसीन के हवाले करेगी यहां भी गवर्नमेंट को माफ करने की अजाज़त क्युए government का बंदा थोड़ी मारा है हमारे मुल्क में government भी सदर की अपील पर फांसी की सजा क्या कर दी बहुत सदर का बात भी थोड़ी मारा है जिसका औरत का शोहर मारा है उस औरत से पुछो कि माफ करेगी की और नहीं करेगी गोरों के कवानीन हमने مسلط किये हैं अपने उपर जिनकी कोई सेंस बनती नहीं है तो जिसका बेटा मारा है तो बाप को है ना बाप को हुकम है कि वो माफ करे या ना करे भाई को मारा तो भाई और बाप उसके वाली वारिस है तो किसास अलग चीज़ है और हद अगर कोई जाती दुश्मनी की बिन्याद पर किसी को कतल कर देता है तो मकतूल के वारिसों को शोहर को कतल किया बीवी अपने शोहर के कातिल को गोली भी मार सकती है और माफ भी कर सकती है दियत भी ले सकती है क्योंके नुक्सान किसका हुआ बोलो ना यार औरत के नुखसान हुआ गवर्निमिंट का काम यहां पर सिर्फ इतना है कि कातिल को पकड़ के मक्तूल के वारिसों के हवाले कर दे भई तुम मुझरिम पकड़ने सकते थे तुम्हारे पास ताकत नहीं है लो हमने पुलिस का इस्तेमाल किया और यह तुम्हारे जैसे सौदी अरब में होता है और एक कतल वो होता है जो डकेती के जुम्रे में आता है जाती दुश्मनी नहीं है मुबाइल चीन रहा है लोगों से बाइक चीन रहा है गन पॉइंट पे पर्स चीन रहा है या घर में डाको घुसके डकेती करते हैं तो ये अगर किसी बंदे को गतल करें या ना करें ये अगर पकड़ाई में आ जाए तो फिर जिनका नुकसान हुआ है उनको मुआफ करने की अजाज़त बोलो ना भाई, नहीं है आई बासा हो जाए, क्यूं? उस गातिल जिसने किसी शास को जाती दुश्मनी की बेस पे गतल किया वहाँ कातिल को मुआफ करने का भी आप्शन और ना करने का भी आप्शन मुआफ करने की तरगीब दी शरीयत ने क्यूंकि वहाँ मुआफ करने में मौाचरे को क्या है? फाइदा है فائدہ یہ ہے کہ قاتل ساری زندگی مقتول کے وارثوں کا احسان مانے گا کیونکہ وہ قاتل کوئی فسادی نہیں ہے اس نے ذاتی دشمنی کی بنیاد پر ایک بندے کو مار دیا تو ساری زندگی دبا رہے گا وہ مقتول کے وارثوں سے نظریں نہیں ملائے گا کہ میں نے ان کا بندہ مارا اور پھر بھی انہوں نے مجھے معاف کر دیا ممکن ہے اس شرم سے زمین میں گڑ جائے اور آئندہ کے لیے توبہ کرے اور اصلاح کرے کچھ بھی کر سکتا ہے लेकिन जो आदमी मुबाइल छीनने के लिए बंदे मार देता है और ये आदमी को अगर आप माफ करेंगे गौर्मेंट माफ करेंगी तो गवर्नमेंट का तो कुछ बिगड़ा ही नहीं है ना तो ये कहागा गवर्नमेंट का मैंने कुछ बिगारा थोड़ी है जो उसने मुझ पर माफ करके एहसान किया एहसान तो मानेगा लेकिन उसको पता है कि हुकूमत का तो कुछ जा थोड़ी रहा था आप कह सकते हैं आवाम का सरमाया हुकूमत का तो होता है ये गलत है हुकूमत क दे रही होती है जैसे यौरप में बूडों की बड़ी केर की जाती है ओल्ड होम में पैसे दिये जाते हैं तो गौर्मेंट अपनी जब से दे रही हो पैसे लोगों के ते वहां की गौर्मेंट बहुत अच्छी है इस लिहास से अच्छी है कि एक निजाम को मैनेज किया हुआ लेकिन वही पब्लिक से लेके बूड़ों पे दे रही है और इसलाम क्या कहता है कि जिसका बूड़ा है बेटा उस पे खुद खर्श कर ले उसको ओर हो में जमा क्यों करा रहे हो भई नहीं आरी बाई जिसका बेटा है वो अपने बाप पे खर्श करे तो तालुकात क्या होंगे बाप और बेटे के तौरान दर्मियान अच्छे लेकिन वो वहाँ क्या हो रहा है बेटा बाप पे खर्श नहीं कर रहा है हुकूमत बेटे से लेके किस पे खर्श कर रही है बाप पे तो बाप समझते है कि मुझे कौन दे रही है गौर्मेंट ओर बेटा समझता है कि गौर्मेंट ने जवरन मुझसे क्या वसुल कर रही है ट멍दा थीक्स ठीक है न तो महबत के इलावा हर चीज़ प्रोमोर्ट हो रही है समझने है बात को? नहीं समझने तो भी ठीक है तो भी ठीक है चलता है तो मैं यह इस कर रहा था कि क्या बात कर रही थी यार यह हाँ यहाँ डाकू को मुआफ करने की अल्ला ने हुकूमत को भी इजाज़त नहीं दी और डकेहती के दौरान किसी का कोई गतल हो गया तो यह नहीं है के खुमत मकतूल के वारिसों से पूछेगी के बताओ मौफ करना है या सजा देनी है शरीयत में इसकी अजाज़त नहीं है ल्ला कहते हैं यहां मौफी का ऑप्शन नहीं है गिरिफतारी से पहले तौबा कर लेता तो मौफी का ऑप्शन था और तूबा भी ऐसी हो कि इसके हालात से लगे कि वाकिए तूबा की है यहां भी अल्ला ने यह नहीं का कि बस अच्छा गुमान रखो भी तूबा कर ली होगी छोड़ दो उसको ना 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 दिलों के हालात अल्ला के सिवा कोई नहीं जानता क्योंके यह एक मुझरिम है रियासत का लोगों का मुझरिम है तो फुकाहा ने बयान किया है कि सिर्फ जबानी कलामी तूबा काफी नहीं है उसके हाला से और आएंदा लाइफ स्टाइल से यह जहलकने लगे कि वाकिए इसने साबिक जिन्दगी से तूबा कर लिये फिर इसको माफ किया जाएगा समझ रहे हैं के नहीं समझ रहे हैं तो यह कौन सा आप्षन है यह तो B भी तो यह वो मुझरिम है नहीं भी है बेतर है कि माफ कर दो दूसरा आप्शन क्या हुआ कि बेतर है कि माफ ना करो तीसरा है कि माफ करने का आप्शन है यह नहीं इसलाम में तीन आप्शन है तो यह वो मुझरिम है माफी का आप्शन नहीं है जिना कर लिया किसी ने معافی کا option نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک عورت نے چوری کی کسی شخص نے چوری کی ایک عورت تھی وہ مقدمہ آیا نبی کے پاس آپ نے حکم دیا ہاتھ کٹ دو تو زید ابن حارس رضی اللہ تعالی عنہ حب رسول اللہ تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت چہیتے حب عربی میں چہیتے کو کہتے ہیں لوگوں نے کہا کہ زید ابن حارسہ سے کہ کہا جائے کہ نبی سے سفارش کریں کہ اس عورت کا ہاتھ نہ کٹا جائے کیونکہ یہ نبی کے بہت چہیتے ہیں نبی ان کی بات کو رد نہیں کریں وہ گئے اور عرض کیا یا رسول اللہ آپ اس کا عورت کا ہاتھ نہ کٹیں سردار قبیلے کی عورت ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہو گئے فرمایا اللہ کی قسم اگر فاطمہ بنت محمد میری بیٹی چوری کرتی تو میں اس کا ہاتھ بھی کٹتا مفتی تارک مسعود صاحب کے بیان جو گائز مجھے یہ بات نہیں پتا تھی جو میں نے سٹارٹنگ ویڈیو سٹارٹ ہونے سے پہلے بولی کہ میں نے جتنا سنا تھا کہ بدلہ نہیں لینا بٹ کسی کسی پوائنٹ پہ آ کہ آپ جواب دے سکتے ہو یہ چیز ابھی مولانا صاحب نے بولی سو کوئی اس چیز کے اوپر conclusion نہیں ہے آپ لوگ جو چاہتے ہو obviously باتیں سامنے والے کو پتا ہوتے ہو اس کے اوپر کیا بیٹ رہی ہے یا وہ کیا کر رہا ہے یا وہ کس situation سے گزر رہا ہے if اگر یہ چیز possible ہے آپ کر سکتے ہو تو پھر سامنے سے اپنا feedback دو سامنے والے کو جواب دو but کچھ situations ہوتی ہیں جہاں آپ کو سبر بھی کرنا پڑتا ہے کچھ situations option b جس طرح انہوں نے بتایا وہ بھی ہونا ہے تو پھر وہ بھی کر سکتے ہیں so ویڈیو کو like کریں اور reaction اچھا لگا ہو تو share کریں subscribe کریں channel کو please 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 thank you so much اللہ حافظ اللہ حافظ